दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभय कुमार एक बार फिर हाजिर हूँ अपने एक नए टॉपिक के साथ। पिछला टॉपिक जो भी मैंने आपको बना के दिया, आपने अच्छा कमेंट किया, अच्छा उसमें लाइक मिला और कुछ लोगों का पर्सनली फ़ोन आया कि सर इस टॉपिक पे बनाइए, इस टॉपिक पे बनाइए, इस टॉपिक पे बनाइए। तो आज का जो मेरा टॉपिक है ये बहुत ही वर्सेटाइल है और सबको जानना चाहिए कि इसका मीनिंग क्या है। जिन्होंने भी मेरा अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें ताकि जो भी HSE रिलेटेड मैं वीडियो बनाऊं आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप उसको देख के उसे फ़ायदा उठा सकें। जो आज का टॉपिक है, कई बार उससे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि what is occupational hazard and what is occupational disease. ठीक है, तो हमें सबसे पहले बात इन दोनों के बीच में डिफरेंस करना है। ठीक है, कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस पैदा बताना है कि Occupational Disease क्या होता है, Occupational Hazard क्या होता है। क्योंकि वर्क तो एक ही करना है, वर्क तो सबको एक ही करना है। उस वर्क में हमें क्या Occupational Disease होता है और क्या Occupational Hazard होता है। तो हमें इसको अगर स्लाइटली अगर हम थोड़ा सा किसी एक्टिविटी के अनुसार समझें तो हमें पता चलेगा। मान लीजिए कि कोई हॉट वर्क हम कर रहे हैं, हॉट वर्क कर रहे हैं, हॉट वर्क कर रहे हैं, हॉट वर्क में आपको वेल्डिंग होगा, वेल्डिंग होगा, तो हमारा वर्क क्या हो गया, वेल्डिंग का। हॉट वर्क में हमारा काम हो गया वेल्डिंग का। तो वेल्डिंग हमारा अगर वर्क है तो इसमें हमें दोनों में डिफ्रेंशिएट करना है कि हमारा हैजार्ड क्या है। तो ये जब हम वेल्डिंग के एक्टिविटी के अनुसार जब हम अपना हैजार्ड काउंट करते हैं, जब वेल्डिंग में हम अपना हैजार्ड निकालते हैं या कोई भी एक्टिविटी होता है जिसमें हम हैजार्ड को फाइंडिंग करते हैं, तो उस एक्टिविटी के अनुसार, उस वर्क के अनुसार जो मैं काम कर रहा हूँ, वेल्डिंग कर रहा हूँ या कोई भी मटेरियल लिफ्टिंग कर रहा हूँ, अगर मैनुअली लिफ्टिंग कर रहा हूँ, तो उसके अकॉर्डिंग जो हैजार्ड जनरेट होते हैं, जो भी हैजार्ड उस एक्टिविटी से जनरेट होते हैं, उसे बोला जाता है Occupational Hazards. उस एक्टिविटी के अनुसार जो काम होता है, जैसे मान लीजिए हम वेल्डिंग कर रहे हैं तो वेल्डिंग में है Occupational Hazards आपको क्या है, इलेक्ट्रिकल शॉक का। इलेक्ट्रिकल शॉक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस वेल्डिंग में। या जो अगर हम मैनुअली कुछ या कोई भी एक्टिविटी है, अगर ग्राइंडिंग कर रहे हैं, वेल्डिंग कर रहे हैं, मैनुअली लिफ्टिंग कर रहे हैं, एक्टिविटी कोई भी हो, हम उस एक्टिविटी में कर रहे हैं तो प्रेजेंट जो वहाँ पे हमारा पोटेंशियल टू हार्म है, जो उसमें नुकसान पहुँचाने की क्षमता है, उसे हम Occupational Hazards बोलते हैं।
जैसे कि अगर मान लीजिए कि हम प्रेजेंट टाइम पे जो वर्क कर रहे हैं, प्रेजेंट टाइम पे जो वर्क कर रहे हैं, एक्सकैवेशन पकड़ ली-, ले लीजिए, एक्सकैवेशन, एक्सकैवेशन में हमारा जो हैजार्ड उस समय आएगा, जिस वर्क के अनुसार हमारा जो वर्क अगर है एक्सकैवेशन करना, तो हमारे लिए क्या Occupational Hazards होगा, तो एक्सकैवेशन में जो हैजार्ड है वो हमारे लिए Occupational Hazards होगा, क्योंकि हम उसी काम को कर रहे हैं और उस काम में जो हैजार्ड है उसे हम Occupational Hazards बोलते हैं। इसके आगे चलते हैं occupational disease. Occupational disease that means उस वर्क एक्टिव जो वर्क हम कर रहे हैं, जो भी वर्क कर रहे हैं, अगर लॉन्ग टर्म कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म करने के बाद उससे जो एक्सपोजर हमें मिलता है, जो हमें उससे कुछ नुकसान पहुंचता है या कुछ से डिजीज हो जाता है, जो हमें नुकसान, जो कोई बीमारी हो जाती है, उसे हम बोलते हैं Occupational Disease, उसे हम Occupational Disease बोलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आजकल सब लोग डिस्प्ले इक्विपमेंट का काम करते हैं, कोई भी लैपटॉप हो गया, आपको डेस्कटॉप हो गया। अगर मान लीजिए कोई कंप्यूटर में हम काम कर रहे हैं, कंप्यूटर में काम कर रहे हैं, तो कंप्यूटर में सबसे ज़्यादा आपको क्या है, लॉन्ग टर्म एक्सपोजर क्या है, तो हमारा क्या है, उसको बोलते हैं display equipment disease. Display equipment disease that means उससे जो डिस्प्ले से हमारा जो डिजीज हो सकता है, जो हमें बीमारियां हो सकती हैं, उसे बोला जाता है Occupational Disease. उससे क्या होगा, आंख खराब होने का डर है, मस्कुलर प्रॉब्लम या बैक पेन होने का, क्योंकि हम एक ही जगह बैठ के काम करते हैं और जिस ऑक्यूपेशन पे हम, हम क्या होता है, डिस्प्ले पे हमेशा कंप्यूटर स्क्रीन पे हमें देखना पड़ता है। स्क्रीन पे अगर हम देख रहे हैं तो हमें क्या है, डायरेक्ट उसका आपको लॉन्ग टर्म जो एक्सपोजर होगा, ठीक है, वो हमारे लिए डिजीज बनेगा। मतलब हमारे, हमसे उस, उससे, उस, उस वर्क से हमें कोई बीमारी पैदा हो सकता है। जैसे कि वेल्डिंग है, हॉट वर्क लिया था एग्जाम्पल में, तो हॉट वर्क में आपको वेल्डिंग में अगर है तो उससे क्या होगा, आपका जो धुआं निकलता है या लाइटिंग निकलता है, वो धुआं में क्या करता है वेल्डर, अगर इनहेल करते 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 कुछ टाइम के बाद उसे लंग्स का प्रॉब्लम हो सकता है, तो उसे क्या बोला जाता है, Occupational Disease. अगर वो लॉन्ग टर्म कर रहा है काम, लॉन्ग टर्म काम कर रहा है, तो उससे उसको Occupational Disease होने का संभावना बढ़ जाता है, क्योंकि वो कंटिन्यूअस एक इंपैक्ट पड़ते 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 एक आपको वो नुकसान पहुंचा सकता है। ऐसा एक एग्जाम्पल है, एक एग्जाम्पल है, एक स्टडी में देखा गया, अमेरिका में एक बिस्किट फैक्ट्री में एक आदमी काम कर रहा था, अमेरिका में एक बिस्किट फैक्ट्री में काम कर रहा था। आफ्टर सम ईयर, कुछ कुछ सालों के बाद उसका पाया गया कि जो बिस्किट का एक पैमाना रखा गया था कि इतना अगर मुझे उठा के रखना है पैकेट में, इतना उठा के रखना है, तो उसका आदत बन गया था, उसका आदत बन गया था ऐसे रखने का। कुछ सालों के बाद उसका हाथ जो ऐसे बन गया था उसको सीधा करने में प्रॉब्लम होती थी। That is called occupational disease. तो ये स्लाइटली है। हेजार्ड क्या होता है, वो शॉर्ट टर्म के लिए एक्सपोज, शॉर्ट टर्म के लिए जो हमें उसे नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन जो लॉन्ग टर्म पे हमें एक्सपोजर देता है, हमें कोई बीमारी उससे पैदा हो जाती है, जो हम वर्क कर रहे हैं उससे अगर बीमारी पैदा हो जाती है, हमें कुछ उससे बीमारी से मैं ग्रसित हो जाता हूं, उसे बोला जाता है occupational disease. Occupational hazard that means जो हम काम कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं उस काम से जो खतरा पैदा हो सकता है, जो नुकसान पहुंचाने की उसमें पोटेंशियलिटी होती है, उसे हम Occupational Hazards बोलते हैं। तो ये आज का जो शॉर्ट टॉपिक है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि हमेशा इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि what is hazard and what is occupational hazard and what is occupational disease. तो इसको आपको स्लाइटली उसको प्रॉपर समझें और उसको आप थोड़ा सा पॉज करके आंसर देंगे तो आप ऑटोमेटिक उसको आंसर दे पाएंगे। Thank you very much. अगर मेरे द्वारा जानकारी अगर आपको जो दी गई अगर पसंद हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर जो आपको लगता है कि इस टॉपिक पे और वीडियो बना के डालना चाहिए तो प्लीज़ आप लाइक करें, कमेंट करें, ताकि मैं आपके लिए और भी वीडियो बना के लेके आऊँ। Thank you very much.